हमसे हमेशा जुड़े रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएँ।
खरीफ फसलों का न्यूनतम समर्थन मूल्य बढ़ाने के एक दिन बाद ही कृषि राज्यमंत्री गुरुवार को जयपुर पहुंचे। कृषि राज्यमंत्री रूपाला ने इस अवसर पर कहा कि देश में किसानों के उत्पादकता तो बढाई है, लेकिन अभी तक ये विचार नहीं हुआ था कि किसानों की आय को कैसे दुगना किया जाए। लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने चुनाव से पहले किए गए वायदे को पूरा करते हुए खरीफ फसलों के समर्थन मूल्य में 50 फीसदी की बढ़ोतरी कर अपने वायदे को निभाया है और समर्थन मूल्य बढ़ाना ही किसानों की आय को दुगना करना है। किसानों की आय दुगनी करने के जो प्रयास किए जा रहे हैं, उनमें से ये एक प्रयास है। हालांकि राजस्थान में 50 से ज़्यादा किसानों की आत्महत्या, खरीद केंद्र पर भ्रष्टाचार, किसानों को उनके फसल के समय पर कीमत दिलाने जैसे सवालों को वे टाल गए और एसएमपी पर ही बात करते रहे। रूपाला ने कहा, देश में पहले पूरे साल यूरिया की किल्लत रहती थी, लेकिन बीते दो साल से यूरिया की किल्लत नहीं हुई क्योंकि यूरिया अब नीम कोटेड हो गया है और किसी दूसरे रास्ते से फैक्ट्रियों में नहीं जा रहा है। नीम कोटेड यूरिया और सॉइल हेल्थ कार्ड से ज़मीन की सेहत भी सुधरी है। रूपाला ने कहा कि चार साल निकल नहीं गए हैं। किसानों की आय दुगनी करने के लिए 10 करोड़ सॉइल हेल्थ कार्ड दिए गए हैं। किसानों की आय बढ़ाने के प्रयास किए जा रहे हैं। वहीं कार्यक्रम में आए किसानों ने कहा कि देश में किसानों की आय दुगनी करने की बातें चल रही हैं, लेकिन अगर पानी ही नहीं होगा तो किसानों की आय दुगनी करने की बात ही बेमानी हो जाएगी। इस पर मंत्री रूपाला ने कहा कि जल्दी ऐसी योजनाएं आ रही हैं जिससे किसानों को आसानी से फसल के लिए पानी मिलेगा। कार्यक्रम में प्रदेश के कृषि मंत्री प्रभुलाल सैनी ने प्रदेश में कृषि क्षेत्र में हो रहे नवाचारों की जानकारी दी। जयपुर से जागरूक टीवी की रिपोर्ट।